हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोग को आप लोग के अपने यूट्यूब चैनल नेक्स्ट सिलेक्शन पे। दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ और कौन सा सीमा किस दो देशों के बीच बॉर्डर साझा करता है उसके बारे में, और क्योंकि एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला देखते हैं मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच सीमा है जिसकी स्थापना 1914 ईस्वी में की गई थी और यह भारत और चीन के बीच में है और उस समय भारत में ब्रिटिश आधिपत्य रहता है, जिस कारण से यह बॉर्डर बहुत ही ज़्यादा विवादों में रहा है। नेक्स्ट, हिंडनबर्ग रेखा। हिंडनबर्ग रेखा जर्मन और पोलैंड के बीच में है। जर्मन की राजधानी है बर्लिन और पोलैंड की राजधानी है कहाँ? वार्सा। और मैगिनॉट रेखा जो है यह जर्मनी और फ्रांस के बीच है। जर्मनी की राजधानी आपको पता ही है बर्लिन और फ्रांस की राजधानी पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे स्थित है। मेनरहीम रेखा। मेनरहीम रेखा जो है वह रूस और फिनलैंड के बीच में स्थित है। फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी और रूस की राजधानी है मॉस्को। और फिनलैंड जो है वो स्कैंडियन कंट्री के अंतर्गत आता है। रेडक्लिफ रेखा, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में सर जे रेडक्लिफ के द्वारा की गई थी और यह भारत और पाकिस्तान के बीच है। साथ ही साथ भारत और बांग्लादेश के बीच भी रेडक्लिफ रेखा ही है, क्योंकि भारत जिस समय जिस समय भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ उस समय बांग्लादेश भी पाकिस्तान के अंतर्गत ही था। और अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो है वह उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य स्थित है। उत्तर की कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग और दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल। और उनचासवीं समानांतर रेखा है यूएसए और कनाडा के बीच। यूएसए और कनाडा की, यूएसए की राजधानी है वाशिंगटन डीसी और कनाडा की राजधानी है ओटावा। नेक्स्ट, ड्यूरंड रेखा। डूरंड रेखा जो है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। साथ ही साथ जब इस रेखा का निर्धारण किया गया था अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में, उस समय पाकिस्तान भी भारत का ही पार्ट था। इसीलिए यदि क्वेश्चंस में पूछ दिए जाए कि डूरंड रेखा और वहाँ पे ऑप्शंस में भारत और अफगानिस्तान दिया हो तो उसमें कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर का 106 किलोमीटर का बॉर्डर भारत का अफगानिस्तान से लगता है, जो कि पाक अधिकृत कश्मीर में है। लेकिन पाक अधिकृत कश्मीर हम लोग का अपना है, वो अभी हम लोग का उस पर कब्जा नहीं है, फिर भी हम लोग उसको अपना मानते हैं और अपना है। इसीलिए डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान या फिर अफगानिस्तान और भारत के बीच स्थित है। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोग को आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you for watching.